Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. I am your teacher Shilpi Tiwari और आज स्टार्ट करेंगे class 1 एनवायरमेंटल स्टडीज़ का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है sky above me. स्काई का मतलब क्या होता है? स्काई का मतलब होता है आसमान, खुला आसमान जिसको आप आकाश के नाम से भी जानते हो। और इस चैप्टर में चिल्ड्रन ये बोला गया है sky above me, हमारे जो ऊपर, अबव मतलब ऊपर, मेरे ऊपर जो आसमान है उसके बारे में भी तो बात करें, उसके बारे में भी तो जानें कि स्काई में क्या-क्या चीज़ें हैं, कौन-कौन सी चीज़ें दिखने को मिलती हैं, क्योंकि स्काई अपने आप में ही कितना सुंदर है, राइट। और स्काई जब हम ऊपर देखते हैं तो हमें मिलते हैं कितने सुंदर सुंदर नज़ारे, पक्षी उसमें उड़ रहे होते हैं, क्लाउड्स दिखते हैं, सन दिखता है, मून दिखता है, स्टार्स दिखता है। और ये सारा जो पार्ट है चिल्ड्रन, ये सारा मिलके बनाता है स्काई की फैमिली। जैसे हम सबकी फैमिली है ना, हम साथ में मिलके रहते हैं अपने अपने घरों में, उसी तरह से चिल्ड्रन स्काई के साथ उनके ये सारे मेंबर्स रहते हैं साथ में। और आज डिस्कस करेंगे उन्हीं सारे मेंबर्स के बारे में जो है स्काई की family. Okay, so we are going to learn about this beautiful sky and its members, and we will understand that what are things available when we look on the sky. Okay, so let's start the chapter जिसका नाम है sky above me. Okay, go out in the open. Go out in the open मतलब खुले में चले जाओ, घर के अंदर नहीं, बिल्कुल बाहर निकल जाओ घर के। Go out in the open. Now look up, और देखो ऊपर अपने, ठीक है। Go out in the open and look up. Look मतलब देखना, अप मतलब ऊपर, look up. You will see the blue sky. क्या दिखेगा? नीला नीला आसमान। You will see the blue sky when you are coming out of the house. Okay, क्या बोला है? Go out in the open, है ना, बाहर निकल जाओ ओपन में, this is open area, निकल जाओ एंड लुक अप, ऊपर देखो खड़े होकर। तो suppose this boy has come out from his home and when he is seeing up, तो what he can see? He can see the big sky, the blue colour sky. Okay, in the day you will see sun and clouds in the sky. दिन में अगर घर से बाहर निकला है तो क्या दिख रहा है उसको ऊपर देखने पर? सन, ठीक है, big sun and he can see clouds in the sky. Clouds मतलब बादल। ओके, यू कैन सी बाहर सुबह के दिन जब निकला, सुबह के टाइम पे जब घर से बाहर निकला तो उसको दिखा सन, ओके, एंड साथ में दिखे क्लाउड्स। क्लाउड्स मतलब बादल, वाइट वाइट कलर के उसको दिखे clouds. The sun rises in the morning, it rises in the east. सूरज कब निकलता है? रात को निकलता है क्या? No, हम कब उठते हैं? मॉर्निंग में उठते हैं। और क्यों उठते हैं? क्योंकि सूरज निकल जाता है। और सूरज फिर कब निकलता है? It rises in the morning. Sun rises in the morning children, ठीक है। Sun rises in the morning, not in the night. सुबह जब हम उठते हैं तो सबसे पहले हमको क्या दिखता है? जो रात करके हम सोए थे, सुबह हमको लाइट दिखती है हर जगह। और वो लाइट क्यों दिखती है? क्योंकि सूरज निकल चुका होता है। And that is why sun rises in the morning and it rises in the east. निकलता कौन से एरिया से है? वो निकलता है चिल्ड्रन ईस्ट से, ठीक है। ईस्ट का मतलब क्या होता है? अगर ये अपना अर्थ है चिल्ड्रन, तो हमारे ईस्ट के साइड से निकलेगा, इस दिशा से निकलता है, ठीक है, ईस्टर्न साइड से। अगर इंडिया है, इंडिया के कौन से एरिया से निकलता है? ईस्ट से, ओके, ईस्टर्न साइड से सूरज निकलता है चिल्ड्रन, और इसलिए यहाँ पे बोल रहे हैं it rises in the east. दो चीज़ बताई जा रही है, एक तो मॉर्निंग में निकलता है और दूसरा जो निकलता है किस तरफ से निकलता है? ईस्ट के साइड से निकलता है। यही है ना, ये अपना अर्थ हमने पढ़ा था पिछले चैप्टर में, और अर्थ में अपना इंडिया कहाँ है? यहाँ है, ओके। तो राइज कहाँ से हो रहा है? ईस्ट से होता है, ओके। इस तरफ के जो पोर्शन है इंडिया का, तो वहाँ पे ही सूरज पहले दिखता है, क्योंकि वहाँ से ही सूरज अटेंडेंस पहले देता है, okay. So the sun rises in the east, okay. The sun sets in the evening. और डूबता कब है? रात कब होनी शुरू होती है? शाम को पाँच छः के बाद। तो वो क्या समय होता है? वो होता है समय इवनिंग का। The sun sets in the evening, it sets in the west, ठीक है। अब निकलता अगर ईस्ट से है, जैसे कि अगर again if I draw your globe here और एन अर्थ, और यहाँ पे अगर आपका इंडिया है और निकलता अगर ईस्ट से है मेरे बच्चों, तो वे सेट कहाँ होगा? सेट का मतलब डूबेगा कहाँ? डूबेगा वेस्ट से, ओके, डूबेगा वेस्ट से। निकलता अगर ईस्ट से है तो डूबेगा कहाँ? वेस्ट से, ठीक है। सो यहाँ से सूरज निकलता है, राइजेज, राइजेज मतलब निकलना, और सेट्स का मतलब होता है डूबना, ओके। तो सन यहाँ से निकलता है और कहाँ जाके डूबता है? वेस्ट में जाके डूब जाता है। और वो कब होता है? आपका होता है इवनिंग में। कब होता है? शाम के समय आपका सूरज टाटा बाय बाय बोल देता है। और मॉर्निंग कब होती है उसकी? सुबह के समय। गुड मॉर्निंग कब करता है? सुबह ही करता है, क्योंकि सुबह ही सूरज निकलता है और बोलता है hello, I am back, okay. So morning में सनराइज होता है, कहाँ से राइज होता है? ईस्ट से होता है। और डूबता कहाँ है? वेस्ट में जाके डूबता है। और कब डूबता है? शाम के समय, ओके। कहते हैं ना शाम हो गई है, चलो सूरज भी डूब रहा है, घर चलो चलो अंधेरा हो रहा है। क्यों? क्योंकि सूरज डूब रहा है, सूरज आपको बाय बाय बोल रहा है, राइट। और कब निकलेगा? पूरी रात के बाद। It will rise in the morning, okay. And from where it will rise? It will rise from the east direction.
ओके, तो वही चीज लिखिए, the sun sets in the evening, it sets in the west. ठीक है, इवनिंग में क्या होता है, डूब जाता है, सेट हो जाता है, और कौन से डायरेक्शन में सेट होता है, वेस्ट डायरेक्शन में सेट होता है। ठीक है, तो ये है आपका सूरज। हमने पढ़े सूरज के बारे में, भाई कहाँ से वो निकले और कहाँ जाके डूब गए। We learn about your sun. Now at night you will see the moon and stars in the sky. अब रात का समय आ गया, अब रात के निकले पहरेदार। कौन कौन थे आपके पहरेदार? मून और स्टार्स। एट नाइट, रात के टाइम पे जब सूरज ने बोल दिया बाय बाय, मेरा दिन हुआ पूरा, अब तो मैं चला, तो कौन निकला? रात के समय children you start seeing moon and the beautiful beautiful stars, है ना। चंद्रमा दिखता है, तारे दिखते हैं ऊपर, twinkle twinkle little stars. Okay, कब दिखते हैं? रात को दिखते हैं। The sky is dark during the night, क्योंकि उस समय जो स्काई होता है, जो हमने सुबह ब्लू कलर का देखा था, अब वो क्या हो चुका है? डार्क हो चुका है, अंधेरा छा गया है और उसमें हमको एक मून दिख रहा है और स्टार्स दिख रहे हैं। Moon moves around the earth and changes its shape every night. अब जो मून है ना, वो किसका दोस्त है? वो अर्थ का दोस्त है और वो अर्थ के ही चारों तरफ चक्कर काटता रहता है। ठीक है, अगर आपका ये बॉल अर्थ है ना, हमने पढ़ा था पिछले चैप्टर में कि हमारा अर्थ कैसा है, बॉल की तरह है। तो जो मून है ना, वो इसी के चारों तरफ चक्कर काटता रहता है क्योंकि वो इसका बेस्ट फ्रेंड है। ठीक है, और मून किसका, आ, किसके तरफ पूरे चक्कर काटेगा? अर्थ के तरफ चक्कर काटता है। ओके, और ये जो है भाई साहब, ये अपना शेप भी हर दिन बदलते रहते हैं। कैसे? कभी ये पूरे बॉल की तरह दिखेंगे, फिर ये सिकुड़ते जाएंगे, छोटे होते जाएंगे, छोटे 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 छोटे, बिल्कुल फिर बिल्कुल ही गायब हो जाएंगे और फिर निकलेंगे। तो धीरे धीरे you can see, you can not see the whole ball here. आपको पूरा बॉल दिख रहा है क्या? नहीं, क्योंकि ये सिकुड़ रहे हैं। सिकुड़ के देखो कितने हो गए हैं, सेमी सर्कल का शेप ले लिया है इन्होंने। ठीक है, तो ये जो अर्थ के फ्रेंड हैं, जो अर्थ के चारों तरफ चक्कर काटते हैं, ये अपना शेप माय बच-, मेरे बच्चों हर दिन हर रात को चेंज करते जाते हैं। ठीक है, छोटे होंगे फिर धीरे धीरे बड़े होंगे, फिर छोटे होंगे फिर बड़े होंगे, ऐसा ये शेप बदलते रहते हैं। Okay, so the sky is dark during the night, अंधेरा होता है तो हमें दिखने लगते हैं मून और स्टार्स। लेकिन जो मून होते हैं वो क्या करते हैं, वो रिवॉल्व करते हैं अर्थ के, वो अर्थ के ही चक्कर काटते रहते हैं, गोल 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 चक्कर काटते रहते हैं। And the most important thing that it changes its shape every night, हर रात को ये अपना शेप क्या कर लेते हैं, चेंज करते रहते हैं। ठीक है, बदलते रहते हैं। Okay, Stars are very far away from the earth. अब स्टार्स की बात कर ले, मून की बात हो गई, अब स्टार्स की बारी आती है। जो स्टार्स हैं चिल्ड्रन, ट्विंकल ट्विंकल जो स्टार्स हैं, जो यहाँ पे ट्विंकल ट्विंकल कर रहे हैं, वो अर्थ से, अपने प्लैनेट से बहुत दूर हैं। Okay, they are very far. Stars are very far away from the earth, बहुत दूर हैं अर्थ से। So they look small to us, और इसलिए वो स्टार्स हमें दिखते हैं छोटे से। अगर आप बहुत दूर चले जाओगे मेरे, तो आप भी मुझे छोटे से दिखने लगोगे। या फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने कोई चीज़ अपने सामने रखी है और आप उससे बहुत दूर चले जाओ, तो वो चीज़ आपको धीरे धीरे दिखना कम हो जाएगी। सिमिलरली चिल्ड्रन, जो स्टार्स हैं, वैसे तो इनका साइज़ है बहुत बड़ा, क्योंकि ये हमारे अर्थ से रहते हैं बहुत दूर, इसलिए हमें दिखते हैं छोटे छोटे। Okay, that is why they look small to us, इसलिए वो हमें छोटे दिखते हैं। Stars twinkle in the night sky, और स्टार्स क्या करते हैं? ट्विंकल ट्विंकल करते हैं, ब्लिंक करते हैं। You can see how beautiful these stars are blinking. So twinkle twinkle मतलब ब्लिंक करना। Okay, so this is about the stars. किस किस के बारे में पढ़ लिया हमने स्काई की फैमिली में? We learned about the sun, clouds, moon and beautiful beautiful stars जो हमेशा टिमटिमाते रहते हैं, ट्विंकल करते रहते हैं। Sometimes you see the clouds, और कभी-कभी हमें बादल दिखते हैं। समटाइम्स, कभी-कभी, you see the clouds, आपको दिखते हैं बादल, है ना, सिर्फ बादल ही बादल दिखते हैं। The clouds give us rain, और जो ये बादल हैं चिल्ड्रन, यही बादल जब घनघोर छा जाते हैं आसमान, तो हमें देते हैं रेन्स। ओके, जब everywhere on the sky there are clouds children, धीरे धीरे यही क्लाउड्स हमको क्या देते हैं? रेन्स देते हैं। जब बारिश होती है ना, रेन्स होती है ना, वो कहाँ से आते हैं? वो आती है आपके क्लाउड्स से। जब क्लाउड्स एक दूसरे से खूब टकराते हैं तो क्या प्रोड्यूस करते हैं? रेन्स, बारिश निकालते हैं। Sometimes we see a rainbow in the sky soon after rain on a sunny day. और कभी-कभी चिल्ड्रन हमको दिखता है रेनबो। कब दिखता है? बारिश हो जाने के बाद और धूप निकल जाती है। कभी-कभी ऐसा होता है ना, बारिश फट से ख़त्म हो गई और तुरंत ही धूप निकल गई। सो चिल्ड्रन, इस टाइम पे हमको मिलता है rainbow, beautiful seven colours of rainbow. ये होता है सेवन कलर्स का और इसको हम कहते हैं इंद्रधनुष, रेनबो। और हमें दिखता है ये बारिश के बाद, और धूप जब निकलती है, जब धूप पड़ती है आसमान में, तो हमें मिलते हैं ये ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल कलर्स का रेनबो।
Okay, so you can see children, हमें मिलते हैं क्लाउड्स, क्लाउड्स से होता है रेन, और अगर बारिश रुक जाए और सन निकल जाए, सनी डे में धूप निकल जाए, तो हमको मिल जाता है rainbow. Okay, then we find a rainbow in the sky soon after rain on a sunny day. Okay, so ये है हमारे sky. The sun gives us light and heat. अब जान लो पूरी फैमिली के बारे में, अगेन फिर से दोबारा, सन हमको क्या देता है? लाइट और हीट। जस्ट इमेजिन चिल्ड्रन, एक दिन आप सोकर उठो और सूरज ना निकले, सनराइज ही ना हो मॉर्निंग में ईस्ट से, तो क्या नहीं मिलेगा हमें? हमें नहीं मिलेगा लाइट, नेचुरल लाइट। हमको जलाने पड़ेंगे अपने घर की लाइट्स, क्योंकि बाहर की लाइट हो जाएगी ऑफ। ओके, तो सन हमको क्या देता है? लाइट देता है और देता है हीट, गर्मी। ओके, सन के कारण ही हमारे अर्थ प्लैनेट में इतनी गर्मी रहती है चिल्ड्रन। तो हमें क्या-क्या मिलता है सन से? Sun gives us light and heat. The sun is a big ball of burning gases. जो सन है चिल्ड्रन वो क्या है? बिग बॉल है और इसके अंदर क्या जल रही हैं? गैसेस जल रही हैं। Okay, it is a big ball और क्या हो रहा है? बर्न। बर्न मतलब जलना। क्या जल रहा है? गैसेस। ओके, दुनिया की बहुत खतरनाक खतरनाक गैसेस क्या हो रही हैं? बर्न हो रही हैं अंदर, और इसलिए क्या बन रहा है? सूरज बन रहा है। Okay, so it is a big ball burning of gases. The sun is much bigger than the earth. अब सोचो अर्थ हमें अपने आप में ही कितना बड़ा लगता है और अर्थ से ही कितना बड़ा है सन, तो सन कितना बड़ा होगा, वही लिखा है the sun is much bigger than the earth. Sun जो है वो अर्थ से मच बिगर है, मच मतलब कहीं ज्यादा बड़ा है। Okay, our earth moves around the sun. और जैसे हमारे अर्थ के चारों तरफ कौन घूम रहे थे? उनके फ्रेंड मून। ठीक है, ये अपना अर्थ है और अपने अर्थ के चारों तरफ कौन घूम रहा था? मून घूम रहा था। ठीक है, घूम रहा था क्या? घूमते हैं। और जो अपना अर्थ है चिल्ड्रन, वो किसके चारों तरफ घूमते हैं? वो चारों तरफ घूमते हैं सन के। ओके, वो चारों तरफ घूमते हैं सन के। तो आप देख सकते हो अर्थ सन के चारों तरफ घूम रहा है और मून आपका अर्थ के चारों तरफ घूम रहा है। ओके, अर्थ आपका मून के, मून आपका अर्थ के चारों तरफ घूम रहा है, अर्थ आपका सन के चारों तरफ घूम रहा है। ओके, और मून आपका अर्थ के चारों तरफ घूम रहा है। और वही लिखा है our earth moves around the sun. ये सब एक दूसरे से क्या है? कनेक्टेड है। अर्थ सन के चारों तरफ मूव हो रहा है इसलिए दिन हो रहा है, रात हो रहा है। और मून आपके अर्थ के चारों तरफ घूम रहा है, इसलिए जब सन चला जाता है तो मून की रोशनी हमें दिखने लगती है। ओके माय डियर स्टूडेंट्स, तो ये है हमारा स्काई और देखो कितना कुछ स्काई के अंदर छिपा हुआ है। इतना सिंपल नहीं है स्काई को समझना। ऊपर देखोगे तो आपको दिखेंगी कितने सारी चीज़ें और हर चीज़ों के पीछे छिपे हुए हैं सीक्रेट्स, टॉप सीक्रेट्स। ओके, और आज करेंगे इन्वायरमेंटल स्टडीज का टॉपिक sky above me की summary. Okay, so in this chapter children we learned about our beautiful sky. कहा था ना घर से बाहर निकल जाओ, ऊपर आसमान में देखो आपको दिखेगा नीला नीला आसमान, और नीले आसमान में जो चीज़ें हमें दिखती हैं चिल्ड्रन वो हो जाती हैं स्काई के पार्ट्स, राइट। तो हमने सन के बारे में पढ़ा, हमने मून के बारे में पढ़ा, हमने स्टार्स के बारे में पढ़ा, हमने क्लाउड्स के बारे में पढ़ा। ओके, तो अब चिल्ड्रन दोबारा से इस चैप्टर के करते हैं कुछ चैप्टर हाईलाइट्स डिस्कस और इस चैप्टर को और भी तगड़ा बना लेते हैं। Okay, so let's start the chapter sky above me. Okay, we see the sun, moon and stars in the sky. जाहिर सी बात है हम जब आसमान में देखते हैं तो हमें क्या-क्या चीज़ें दिख जाती हैं, आराम से दिख जाते हैं हमारे सन, मून और साथ में सितारे, stars. Okay, so when we see on the sky we can see sun, we can see moon and also we can see stars. These are together called heavenly bodies. और इनको चिल्ड्रन जो स्काई में सारी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं like your sun, moon, stars, इनको चिल्ड्रन एक नाम से बुलाया जाता है। And do you know what is that name? That name is heavenly bodies. उनको हम कहते हैं हेवनली बॉडीज। जो आसमान के पार्ट हैं उनको हम कहते हैं हेवनली बॉडीज। क्या-क्या हो जाती हैं आपकी heavenly bodies? Sun, moon and stars. The sun is a star too and our earth is a planet. आपको पता है ये जो खूब बड़ा सा सूरज है जो हमें देता है लाइट और हीट, ये भी एक प्रकार का बिग स्टार है। ओके, कौन सी फैमिली को बिलोंग करता है? ये बिलोंग करता है स्टार की फैमिली को चिल्ड्रन, ठीक है। और इसलिए यहाँ पे लिखा है the sun is a star too. एक सूरज भी क्या है? एक सितारा है। And our earth is a planet. और हमारा अर्थ क्या है? प्लैनेट है, ग्रह है। ओके, हमारे प्लैनेट का नाम क्या है? अर्थ है। While the moon is a natural satellite. और मून को चिल्ड्रन हम कहते हैं नेचुरल सैटेलाइट। और वो किसका सैटेलाइट है? वो अर्थ का सैटेलाइट है। वो अर्थ का फ्रेंड है ना, डिस्कस किया था ना कि वो अर्थ के ही चारों तरफ चक्कर काटता रहता है। तो जो मून है चिल्ड्रन, मून है अर्थ का फ्रेंड जिसको हम कहते हैं नेचुरल सैटेलाइट। आ गया समझ में? सन हो गया आपका स्टार, अर्थ हो गया आपका प्लैनेट और मून हो गया नेचुरल सैटेलाइट।
All heavenly bodies in space are called the universe. और जितनी भी हेवनली बॉडीज़ हैं चिल्ड्रन, जब वो स्काई में होते हैं, ऑब्वियसली वो स्काई में ही हैं, तो जो भी हेवनली बॉडीज स्काई में हैं चिल्ड्रन, उनको हम बुलाते हैं यूनिवर्स, ब्रह्मांड, है ना। कितना बड़ा होगा ये यूनिवर्स, आप खुद सोचो चिल्ड्रन। वहाँ पे एक तो सन जो कि अर्थ से भी बड़ा है, उसके साथ है 9 प्लैनेट्स, है ना, बताया था ना आपको कि देयर आर 9 प्लैनेट्स, उसमें से अपना भी एक प्लैनेट है जिसका नाम है अर्थ। अब अर्थ का भी एक नेचुरल सैटेलाइट है जिसका नाम है मून, और साथ में है ढेर सारे सितारे, स्टार्स। तो चिल्ड्रन, वो सारे हेवनली बॉडीज जो आपके स्पेस में हैं, ये क्या बन जाते हैं? ये बन जाते हैं चिल्ड्रन यूनिवर्स, ब्रह्मांड। ये आप देख रहे हो, this whole thing is universe children. और आपको पता है कि अभी तक तो हमें पता नहीं है कि ऐसे यूनिवर्स में कितने सारी गैलेक्सीज हैं, ये आप बड़े जा-, बड़े होकर पढ़ोगे। हमें तो सिर्फ अपने बारे में पता है कि हमारे पास 9 प्लैनेट्स हैं जो सन के चारों तरफ चक्कर काटते रहते हैं, बट ऐसे चिल्ड्रन और भी हो सकता है कई प्रकार की चीज़ें हों जो हमें अभी तक पता ही नहीं है। ओके, तो यूनिवर्स इतना बड़ा है चिल्ड्रन, और यूनिवर्स में जो भी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं उनको हम किस नाम से बुलाते हैं? Heavenly bodies. In the night the sky looks dark. रात के समय सूरज क्या हो जाता है? शाम को ही डूब जाता है, सेट्स हो जाता है, राइट। तो रात को क्या हो जाता है? पूरा स्काई कैसा हो जाता है? डार्क हो जाता है, अंधकार हो जाता है। In the night the sky looks dark. We can see the moon and the stars. और इसलिए फिर हमको कौन दिखते हैं? मून दिखता है और स्टार्स दिखते हैं, ठीक है। सन तो चला गया सोने के लिए, तो रात के समय फिर कौन आता है? हमसे मिलने आते हैं मून और स्टार्स। और उस समय स्काई जो हो जाता है वो पूरी तरह से dark. Okay, the sun is a big ball of fire. Sun जो है हमने डिस्कस किया था, it is a huge big ball of fire. चारों तरफ ढेर सारी गर्मी निकल रही है, बर्निंग हो रहा है, क्या चीज़ का? गैसेस का, गैस बर्न हो रहे हैं, और इसलिए चिल्ड्रन ये क्या है? बिल्कुल गर्म गोला है, आग का गर्म खूब बड़ा सा गोला है। It is a star, it gives us light and warmth. Warmth का मतलब क्या होता है? हीट। लाइट देता है सन और हमें क्या देता है? गर्मी देता है, हीट देता है या वार्मथ देता है। Every morning the sun rises in the east. हर सुबह सन कहाँ से निकलता है? ईस्ट से निकलता है। Okay, the rising of the sun is called sunrise. कहते हैं ना सनराइज हो गया क्या? सनराइज का मतलब जब सन निकलता है सुबह ईस्ट डायरेक्शन से, so that time is known as sunrise.
As the sun rises, it spreads light and the day begins. और जैसे ही सूरज दोबारा से राइज होता है, हर जगह स्काई का डार्कनेस खत्म हो जाता है और आ जाती है रोशनी और दिन की हो जाती है शुरुआत। Every evening the sun sets in the west. और फिर हर शाम को सन कहाँ जाके डूब जाता है? वेस्ट डायरेक्शन में। ओके, जाके सो जाता है, डूब जाता है, सेट्स हो जाता है। The setting of the sun is called sunset. और जब सन डूब रहा होता है, so that time is known as sunset. So दो टाइम होते हैं, एक होता है sunrise when sun rises from the east, और एक टाइम होता है जब सन डूबता है, sun sets from the west. Okay children, so these are the two times, sunrise and sunset. Okay, ये देखो, ये जो एरिया है यहाँ पे सन डूब रहा है, इसको हम क्या कहेंगे? सनसेट। और मॉर्निंग में जब सन निकलता है, ओके, और हर जगह रोशनी भर देता है, वो कहलाता है sunrise. Okay, after sunset we see the moon in the sky. अब जब अंधेरा होने लगा है, जब सन डूब गया है, सोने चले गया है, तो हमको क्या दिखने लगता है? हमें दिखने लगता है मून इन द स्काई, चंद्रमा, चंदा मामा हमें दिखने लगते हैं स्काई में। The moon gives us light at night. जो मून होता है चिल्ड्रन, वो हमें रात को क्या देता है? लाइट देता है, रोशनी देता है। But this light is not of its own. But जो ये रोशनी होती है चिल्ड्रन, ये उसकी खुद की नहीं है। अगर आपको लगता है ना चंद्रमा की रोशनी, सो चिल्ड्रन मून की खुद की रोशनी नहीं होती है। ओके, मून की खुद की रोशनी नहीं होती है। No light, moon has no light. Always remember, जो मून होता है, चंद्रमा होते हैं, चंदा मामा, उनकी खुद की लाइट नहीं होती है। तो क्या होती है? It is the light of the sun which falls on the moon. इनकी जो लाइट आप देखते हो ना, चंद्रमा की रोशनी, ये और कोई नहीं, ये सूरज की ही रोशनी है। जब सूरज डूब गया और वो पिछले पीछे चला गया अर्थ के, वहाँ की रोशनी मून पे पड़ रही है और उसी मून से चिल्ड्रन आसमान क्या है, लाइट अप हो रहा है। ओके, यू कैन सी, ये जो मून की जो लाइट है चिल्ड्रन, मून के पास खुद की कोई लाइट नहीं होती, no power, no electricity. Actually क्या होता है, जब सन सेट हो रहा होता है और वो अर्थ के पीछे चला जाता है, ठीक है, तो वहाँ की इतनी तेज़ रोशनी होती है सन की कि वहाँ से भी लाइट कहाँ आ रही होती है, मून के ऊपर, और तभी मून चमकता है। ओके, तो हमेशा याद रखना, मून हैज़ नो लाइट, उसके ऊपर जो लाइट है it is coming from the sun. Okay, it is the light of the sun which falls on the moon, my dear students. Okay, है ना एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। अब बताना अपने फ्रेंड्स को कि तुम्हें पता है चंद्रमा की खुद की लाइट नहीं होती है, चंद्रमा के ऊपर जो लाइट है वो तो सन की आ रही होती है। Okay, We also see many stars twinkling in the night sky. और हम क्या देखते हैं साथ में? ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार्स, है ना, जो ट्विंकल करते रहते हैं। We also see many stars twinkling in the night sky. Like the sun, they are also very hot. Sun की तरह चिल्ड्रन ये भी क्या होते हैं? बहुत गर्म होते हैं। अब सन भी है स्टार और स्टार्स तो स्टार हैं ही, और इसलिए सन अगर गर्म है तो स्टार्स भी क्या हैं? बहुत गर्म होते हैं। But as they are far away from the earth, their warmth does not reach us. लेकिन जो स्टार्स हैं वो अर्थ से हैं बहुत दूर, इसलिए स्टार्स की गर्मी हमें नहीं लगती है, हम तक पहुंचती ही नहीं है। Okay, so as they are far away from the earth, they are मतलब स्टार्स, स्टार्स बहुत दूर हैं, फार मतलब दूर होना, किससे दूर है? अर्थ से दूर हैं, इसलिए their warmth, उनकी गर्मी, they, their warmth does not reach us, हम तक पहुंचती नहीं है। रीच मतलब पहुंचना, हम तक पहुंचती नहीं है। तो ये है स्टार्स के बारे, बारे में सीक्रेट कि स्टार्स से गर्मी क्यों नहीं लगती है। अगर स्टार भी स्टार्स हैं, सन भी स्टार है, तो सन इतनी गर्मी देता है, तो स्टार्स से गर्मी क्यों नहीं लगती? यू वो इसलिए नहीं लगती क्योंकि stars are very far from the earth my dear students, इसलिए उनकी गर्मी हम तक पहुंचती नहीं है। It does not reach us. Okay, और आज करेंगे sky above me की worksheet. We are going to solve the exercises of this chapter. We have learn this chapter and we have understood कि स्काई की फैमिली में कौन-कौन है। We learn about the clouds, we learn about the sun, we learn about the stars, and these all things which are there on the sky are known as heavenly bodies. So come and let's do the exercises together with me my dear students. Okay, give answers in one word. Take help from the help box. क्या करना है आपको? ये सेंटेंसेस पढ़ने हैं और हेल्प बॉक्स की मदद से इन बॉक्सेस को करना है fill. Okay, the first is it changes shape every night. पूरे नाइट को, हर दिन, हर नाइट को ये क्या करता है? अपने शेप को चेंज करता रहता है। ऐसी कौन सी चीज है जो हर रात अपने शेप को बदलता रहता है? And that thing starts from M. And children, you can take the help from the help box. कौन सा ऐसा चीज है, कौन सी ऐसी हेवनली बॉडी है, ऐसी कौन सी चीज स्काई में प्रेजेंट है कि हर रात को अपना शेप बदल लेती है? So yes children, it is moon. Every night it changes shape. किसी दिन फुल मून रहता है, किसी दिन हाफ मून रहता है और किसी दिन गायब ही हो जाता है। ओके, तो मून चिल्ड्रन हर दिन अपना शेप क्या करता है? बदलता है। हर रात इसके शेप में कुछ ना कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं।
Okay, next, it gives us heat and light. ऐसी कौन सी चीज़ प्रेजेंट है अपने स्काई में जो हमें देती है रोशनी और गर्मी? कौन सी चीज़ है जिससे हो जाती है सुबह और सब लग जाते हैं अपने काम में? और इस शब्द का, इस आंसर का स्टार्टिंग वर्ड है S. So yes, it is sun, S U N, sun. Now it moves around the sun. Sun के चारों तरफ कौन चक्कर काटता रहता है चिल्ड्रन? और ये जो चीज़ है इसी पे ही हम रहते हैं और ये कहलाता है हमारा planet. So what is the name of our planet children? The name of our planet is earth. और earth is a plan, earth is the planet children which revolves around the sun, जो अर्थ के चारों तरफ, सन के चारों तरफ घूमता रहता है। इनफैक्ट सारे ही प्लैनेट सन के तरफ घूमते रहते हैं चारों तरफ, उसी में से है earth which moves around the sun. Okay, they twinkle in the night sky. अब ये तो आप बचपन से इस पोम को पढ़ रहे होगे, है ना? क्या चीज़ है जो रात को ट्विंकल ट्विंकल करती है? So twinkle twinkle little stars, तो आंसर भी होगा आपका stars, S T A R S. Next, colour of the day time sky. सुबह के समय जो स्काई होता है उसका कलर क्या ब्लैक होता है क्या, डार्क होता है क्या, येलो होता है क्या? तो क्या कलर होता है? यस, yes, उसका कलर होता है ब्लू, नीला आसमान। और इसलिए यहाँ पे आंसर आएगा B L U E, blue. Okay, now match the following. Match the following मतलब आपको कॉलम ए को कॉलम बी से करना है मैच। कॉलम ए में जो चीज़ें दी हुई हैं चिल्ड्रन, उसी से ही मिला के आपको कॉलम बी में उनके नाम से उनको करना है match. The first is huge ball of fire. एक बॉल है जिसमें खूब आग है, गरम गरम एकदम आग निकल रही है, बर्न हो रही है। कौन सी चीज़ है स्काई में जो बहुत गर्म है और बहुत बड़ी सी बॉल है और उसमें गैसेस हो रही हैं burn? So children, huge ball of fire denotes our sun. Okay, next, clouds. बादल। बादल से क्या रिलेटेड है चिल्ड्रन? जब बादल आते हैं तो क्या मौसम शुरू हो जाता है, कौन सा क्लाइमेट शुरू हो जाता है when there are clouds on the sky? So yes children, जब गर्मी के बाद बादल छा जाते हैं आसमान में और मन में आ जाता है राहत कि चलो गर्मी से अब हो रहा है छुटकारा, क्योंकि आ रहा है बरसात का मौसम, और इसलिए क्लाउड्स को हम मैच करेंगे with rainy season.
ओके, सो क्लाउड्स किसके साथ जाएगा? रेनी सीजन के साथ। नाउ सनसेट्स, सन कब सेट होता है चिल्ड्रन? सनसेट आपका होता है इवनिंग में, और कौन से डायरेक्शन से सेट होता है? ईस्ट से के वेस्ट से? ईस्ट से होता है ना? नो, आप बोलोगे नो टीचर, सन तो ईस्ट से राइज होता है। तो सन आपका सेट कहाँ से होता है? It sets in the west direction children, right? तो सन को हम किस पे सेट करेंगे? वेस्ट डायरेक्शन से। ओके, नाउ रेनबो, रेनबो कब आता है? याद है सेवन कलर्स का ब्यूटीफुल रेनबो, वो कब आता है? मैंने आपको बताया था चिल्ड्रन, बरसात के ख़त्म होने के बाद, और जब उस सन सनी डे होता है, जब धूप वाला मौसम आ जाता है, एकदम से क्लाइमेट में सूरज निकल आएगा और बरसात जस्ट ख़त्म होगी, तब निकलता है आपका सुंदर सा रेनबो। सो किससे मैच करोगे? You will match with the rain, क्योंकि रेनबो हमको कब दिखाई देता है? Just after the rain. Okay, now moon and stars, moon and stars हमको कब दिखते हैं? तो एक ही ऑप्शन बचा है और वो ही ऑप्शन सही है, क्योंकि मून एंड स्टार्स आपको दिखते हैं रात के समय, और इसलिए मून और स्टार्स को आप मैच करोगे at night my dear students. Okay, so this is the right answer of the question. Okay, so this was the chapters worksheet exercises children sky above me. अब एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको Magnet Brains के वीडियोस देखने होते हैं तो जाना है गूगल क्रोम में, लिखना है www.magnetbrains.com। उसके बाद ये साइट खुलेगी जिस पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहेंगी चिल्ड्रन क्लासेस। ना for example you are in class 1, you will click class 1, तो आपके सारे टीचर्स विद सब्जेक्ट्स आपको दिखने लगेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको EVS पढ़ना है, क्लिक EVS, आपके सारे चैप्टर वाइज वीडियोस आ जाएंगे। अब आपको जो भी वीडियोस देखना है क्लिक करो और वीडियो हो जाएगा स्टार्ट। सो, ये था हमारा full chapter sky above me, जिसमें हमने कर लिया उसके एक्सरसाइजेस भी सॉल्व और पढ़ लिया इसका चैप्टर भी। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में और करेंगे न्यू टॉपिक से शुरुआत। तब तक के लिए Magnet Brains को लाइक फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Magnet Brains देता है kindergarten to grade twelfth free videos and free education. Thank you.